जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी हर इच्छा पूरी करे और आपके हर जीवन के हर दुख का निवारण करें। समय का सदुपयोग करना जीवन की सफलता का सूत्र है। सबके लिए एक दिन में 24 घंटे ही मिलते हैं। कोई गप में तो कोई इन घंटों में इतिहास बना देता है। और आपको क्या करना है, ये निर्णय आपको खुद लेना है। तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन मार्च और चार मार्च के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन में क्या स्थितियाँ होंगी, उनकी दिनचर्या कैसी होंगी और क्या शुभ योग बनेंगे, क्या नक्षत्र होंगे, क्या तिथि होंगी। देखिए, लॉकडाउन की स्थिति चल रही है और लॉकडाउन की स्थिति में हमारी काम करने की गति धीमी हुई है। ना तिथि बदलेगी, ना नक्षत्र बदलेंगे, ना योग, सभी अपने अपने काम करते रहेंगे, ग्रह अपने आप गोचर करते रहेंगे, सभी जो काम है वो उसी अनुसार चलते रहेंगे। तो उनका आपके दिनचर्या पर, आपके जीवन पर किस तरह से प्रभाव होगा, चलिए हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र होंगे, क्या योग बनेंगे। दोस्तों, तीन अप्रैल का दिन शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है जो सुबह तक रहेगी और इस दिन पुष्य नक्षत्र है जो अपने आप में एक बहुत ही अच्छा नक्षत्र माना जाता है। देखिए, ये जो पुष्य नक्षत्र है ये खरीदारी के लिए बहुत, खास तौर से सोना चांदी आभूषण की खरीदारी के लिए बहुत शुभ माना जाता है। लेकिन ऐसी स्थिति में खरीदारी तो कुछ कर नहीं सकते हैं आप, इसलिए कुछ आप काम ज़रूर कर सकते हैं जो हम आपको बताएंगे। सुकर्मा योग रहेगा और शुक्रवार का ये दिन है। सूर्य जो है वो मीन राशि में है और रेवती नक्षत्र में है। यहाँ सूर्य का रेवती नक्षत्र में होना बहुत ही मायने रखता है। और देखिए, ये जो सूर्य है रेवती नक्षत्र में, ये बहुत ही अच्छा योग बनाते हैं यहाँ, क्योंकि इस रेवती नक्षत्र का स्वामी बुध है। और देखिए, जब भी सूर्य रेवती नक्षत्र में आता है तो बुधादित्य योग का फल मिलता है, क्योंकि सूर्य जो है वो देश के राजा हैं, हमारे ग्रहों के राजा हैं। और जब ऐसी स्थितियां होती हैं, जो हमारे देश का राजा होता है, जो बड़े अधिकारी होते हैं, उनके द्वारा जो फैसले लिए जाते हैं वो हमारे देश के हित में होते हैं, फ़ायदेमंद होते हैं, इससे देश का भला होता है। और ये जो नक्षत्र सूर्य का रेवती नक्षत्र होता है, ये मौसम में बदलाव लाने के लिए भी माना जाता है। इस देश में जो चल रही परेशानियां हैं सूर्य के प्रभाव से खत्म होनी शुरू होंगी और इसका असर आपको निश्चित रूप से देखने को मिलेगा। जब चौदह अप्रैल को सूर्य उच्च के हो जाएंगे तब और अधिक इसका प्रभाव देखने को मिलेगा।
अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा कर्क राशि में है, जो कि चंद्रमा की स्वयं की राशि है। चार अप्रैल की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि। कामदा एकादशी, सभी इच्छाओं को पूरा करने वाली एकादशी तिथि बहुत ही शुभ दिन है। अश्लेषा नक्षत्र इस दिन रहेगा, धृति नाम का योग बन रहा है। सूर्य मीन राशि में है और चंद्रमा शाम तक पाँच बजकर नौ मिनट तक कर्क राशि में ही रहेंगे। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए किस तरह से खास रह सकते हैं। इन दो दिनों में आपको क्या-क्या करना है, किस तरह से आपकी दिनचर्या व्यतीत होने वाली है। तो देखिए, अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा जो है सिंह राशि वाले लोगों के लिए कर्क राशि में है, यानी दोनों ही दिन चंद्रमा आपके बारहवें भाव में रहेंगे और बारहवें भाव में जो चंद्रमा का गोचर है आपके लिए कुछ मिले-जुले परिणाम भी लाएगा, कुछ दिलचस्प परिणाम भी लेकर आएगा। और ये समय जो है आपके लिए, अगर आप अपने घर से काम कर रहे हैं, आप घर बैठकर काम कर रहे हैं, तो उसके लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। और देखिए, यहाँ आप काफ़ी भावनात्मक भी हो सकते हैं, यानी छोटी-छोटी बातों को लेकर आप काफ़ी भावनात्मक हो सकते हैं। कुछ अतीत की यादें जो आपकी आंखों के सामने आ सकती हैं, कुछ ऐसी बातों को आप याद कर सकते हैं और आपको काफ़ी संवेदनशील ये बातें बना सकती हैं। तो आपको खुद पर धैर्य रखना है, भावनाओं में बहकर कुछ भी ऐसा नहीं करना है जो आपको आपके लिए अच्छा ना हो। इस तरह का ध्यान आपको रखना चाहिए। हालांकि ये जो समय होगा काफ़ी ऊर्जा देने वाला समय भी होगा और आपके जीवन में जो उतार चढ़ाव की स्थितियां बन रही थी उन स्थितियों को थोड़ा ठीक से आप व्यवस्थित कर पाएंगे। देखिए, ये समय आपके लिए खुशी का समय भी रहेगा और यहाँ जो स्थितियां हैं, जो अगर आपकी समस्या कोई चल रही थी तो ये ऐसा समय होगा कि आप अपनी समस्याओं का हल ढूंढ पाएंगे। काफ़ी लंबे समय से आप अगर किसी चीज़ को लेकर परेशान थे तो ये समय होगा कि आप शांति से अपनी समझ से किसी भी समस्या का हल निकालने में कामयाब होंगे, जो सभी के हित में होगा। तो आप ऐसे मुद्दों को इस समय हल कर सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में परेशानी का कारण बने हुए थे। हो सके तो कुछ लोगों की मदद भी आप ले सकते हैं, परिवार के लोगों की मदद ले सकते हैं। अगर आपके ऑफिस में या ऐसी कार्यक्षेत्र की स्थितियों में कुछ ऐसी परेशानियां थी तो उनको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। आपको ज़रूर फ़ायदा होगा इन चीज़ों से। अगर आप घर बैठकर काम कर रहे हैं, आपका काम सुचारू रूप से चल रहा है, तो देखिए यहाँ उन लोगों को कुछ नई जिम्मेदारियां सौंपी जा सकती हैं। अगर आपका बॉस चाहता है कि आप थोड़ा और सहयोग दें तो ये आपको ज़रूर अपनाना चाहिए, ऐसी जिम्मेदारियों को स्वीकार कर लेना चाहिए। ये आपके करियर को आगे बढ़ाने वाली साबित होंगी और ऐसी स्थितियां बनेंगी जिनका आपको लंबे समय से इंतज़ार था। तो ऐसी स्थितियों को आपको लपक कर लेना है, आनाकानी करने की बजाय आपको लपक कर ऐसी स्थितियों को लेना है।
इस समय आपको ऐसे लोगों से दूर रहना है, सभी लोगों को जो कुछ प्रतिस्पर्धा आपके साथ करते हैं या फिर कुछ ऐसे सलाहकारों से सतर्क रहना है जो आपको बिना मतलब की सलाह देते हैं, क्योंकि इन दिनों में ऐसी स्थितियाँ कई बार निर्मित होंगी, लोग आपको तरह तरह की सलाह देते हुए दिखेंगे। तो हर चीज़ को अपने अंदरूनी आपको सोचकर महसूस करना है कि कौन सी सलाह आपके काम की है और कौन सी सलाह आपको नहीं माननी है। तो ऐसी चीज़ों से सावधान रहें, वरना आपको बाद में एहसास होगा कि किसी ने आपको गुमराह किया है। इसीलिए सावधानी भी बरतनी इन दिनों में देखिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ स्टूडेंट हैं और स्टूडेंट के लिए तो देखिए ये समय हम गोल्डन पीरियड ही कह सकते हैं। आप घर पर बैठकर ज़्यादा से ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे सकते हैं। और देखिए जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें उनके लिए भी ये बहुत ही गोल्डन पीरियड है। आप ऑनलाइन क्लासेस का सहारा ले सकते हैं और उनकी सहारा लेकर आप अच्छे से अपनी पढ़ाई को चालू रख सकते हैं। बहुत समय है आपके पास, तो इसका पूरा ध्यान आपको रखना है। और देखिए जहाँ तक हम प्रेम जीवन की बात करें, पारिवारिक जीवन की बात करें, तो अगर आपकी शादी होने वाली थी, शादी की तैयारियाँ चल रही थी, उनको लेकर आप व्यस्त थे और आज खुद को अकेलापन महसूस कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको फ़ोन का, इंटरनेट का सहारा लेना चाहिए अपनी जो आपका अकेलापन है उसको दूर करने के लिए। आप देखिए काफ़ी व्यस्त भी रहेंगे अपने परिवार के साथ, दोस्तों के साथ, और ये समय काफ़ी यादगार भी साबित आपके लिए हो सकता है। तो इन दिनों का आपको लुत्फ उठाना है। इन दिनों में आपको ऐसा नहीं सोचना है कि ये कैसी स्थितियाँ आ गई हैं। देखिए बहुत से लोग हैं जो इन दिनों में इस चीज़ को लेकर परेशान हैं कि हम घर पर बैठकर क्या करें, हम परेशान हो गए हैं, हमारा काम नहीं चल रहा है। तो ऐसी स्थितियाँ जब आती हैं तो इनमें सबसे जो बड़ी चीज़ होती है वो होती है धैर्य रखने की स्थिति। ये सभी की भलाई के लिए है और इन दिनों का आप फ़ायदा भी उठा सकते हैं। अगर आप किसी क्रिएटिव फील्ड से जुड़े हैं तो आप अपनी क्रिएटिविटी को यहाँ संवार सकते हैं, अपनी क्रिएटिविटी को आगे बढ़ा सकते हैं। अगर क्रिएटिव फील्ड से नहीं भी जुड़े हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें आप सीख सकते हैं जो आप सीखना चाहते थे और आप नहीं सीख पाए किसी वजह से। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जहां आप अपने स्किल को बढ़ा सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। आप ऑनलाइन के माध्यम से ऐसी बहुत सी चीज़ों में अपना जो वक्त है वो दे सकते हैं और कुछ नई चीज़ें सीख, नई चीज़ सीखने की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। तो समय को यूटिलाइज़ करें, समय का फ़ायदा उठाएं जो समय आपको मिला है। ऐसे ही व्यर्थ आप इसको ना करें। परिवार के साथ भी अच्छे से वक्त बिताएं, बच्चों को भी समय दें, उनकी पढ़ाई के लिए भी समय निकालें। तो ये ऐसी स्थितियां हैं कि इनको आप बड़े अच्छे से मैनेज कर सकते हैं और यही आपको यहाँ परिचय देना है कि आप किस तरह से सब चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं।
तो स्थितियों को समझें और उन पर काम करें। अब देखिए, हम बात करते हैं एकादशी की। 4 अप्रैल को एकादशी तिथि है, जो कि कामदा एकादशी तिथि होती है। बहुत ही शुभ एकादशी मानी जाती है, सभी पापों का नाश करने वाली। ये जो एक व्रत है, ये इतना पावरफुल व्रत होता है कि आप इस एक दिन में कुछ काम करके, उपाय करके बड़े से बड़ा लाभ ले सकते हैं। तो इस दिन का भी आपको फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए, क्योंकि ये जो एकादशी है, ये एक तो विधि विधान से जो इस दिन का व्रत करता है, व्रत ना भी करे, पूजा विधि विधान से करता है या व्रत करते हैं तो बहुत अच्छा होगा। तो इसके फ़ायदे क्या होते हैं? एक तो व्यक्ति निरोगी होता है, किसी भी तरह की योनि से छुटकारा मिलता है, पापों का नाश होता है, सभी कार्य सिद्ध होते हैं, सौभाग्य प्राप्त होता है, मोक्ष मिलता है, जो विवाह में बाधाएं आ रही हैं समाप्त होती हैं, धन समृद्धि आती है, शांति मिलती है, हर प्रकार के मनोरथ पूरे होते हैं, खुशियां मिलती हैं, इतनी सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। तो इस दिन का व्रत आप कर सकते हैं, कामदा एकादशी का व्रत। अगर आपको अपनी कामनाओं की पूर्ति करनी है, विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करें, व्रत करें और देखिए कथा जरूर सुनें, व्रत करें। अगर व्रत नहीं करते हैं तब भी कथा का श्रवण इस दिन जरूर करें और पूरे दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का अपने अंदर ही अंदर जप करते रहें। दिन बहुत भाग्यशाली है, दिन आपको अपने आग-, आने वाले समय में लाभ जरूर पहुंचाएगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।